हाय, कैसे हो? This is Prem Educational Hix के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से वेलकम है। मैंने आपको बता रखा है हम क्या पढ़ रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के इंग्लिश के Beehive के चैप्टर्स जो कि आपके टर्म टू के एग्जाम में आ रहे हैं। इसके पहले हमने जितने भी चैप्टर्स जो आपके टर्म टू के एग्जाम में आ रहे हैं ना, उनकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। वीडियो को जाकर जरूर देखो, लाइन बाय लाइन समझाया है मेरी जान। No Men are foreign, ये चैप्टर नंबर सिक्स का पोयम है और ये पहला पोयम है जो आपके एग्जाम में आ रहा है। इसको लाइन बाय लाइन समझेंगे, इमेजेस के साथ समझेंगे, एक एक वर्ड का मतलब बताऊंगा और पूरा पोयम बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है, इसके बदले कुछ नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको एज सुन एज पॉसिबल मिल जाया करे। So no men are foreign मतलब कोई भी इंसान हमारे लिए फॉरेनर नहीं होता, स्ट्रेंज नहीं होता है। भाई जब पोएट इस पोएम को लिख रहा था ना, तो अगल बगल बहुत सारे वॉर, युद्ध चल रहे थे, एक कंट्री दूसरे कंट्री को मारने के चक्कर में थी। तो भाई इन सबसे पोएट ने हट कर ये पोएम बनाई है और हमें बताया है कि हमें एक दूसरे से मिलजुल कर क्यों रहना चाहिए। ठीक है, रीजन बताया इसमें। चलो पोएम को पढ़ेंगे। Have you ever thought of some people as a strange और अदर कंट्रीज एज फॉरेन? आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या आपने कभी किसी ऐसे इंसान को देखा है जिसे आप स्ट्रेंज कहते हो? बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको हम नहीं जानते, उनको हम अजनबी कहते हैं। हम दूसरे देश को फॉरेनर कहते हैं। हम कहते हैं ना भाई दूसरा देश मतलब क्या है, फॉरेन है, वो विदेश है। हम अपने देश को my country कहते हैं, दूसरे देश को फॉरेनर फॉरेन कंट्री कहते हैं, यानी विदेश कहते हैं। तो ऐसा हम करते ही है, हम सभी ऐसा करते हैं। We have many ways of thinking other people as different from us. अब देखो हमारे पास तो बहुत सारे रीजन हैं कि हम लोगों को अपने से अलग समझें। मतलब, अ, हो सकता है कि हम कंट्री के बेस पर डिवाइड हो जाए, मतलब हम कह सकते हैं ना कि भाई अमेरिका वाले अलग हैं क्योंकि वो अमेरिका में रहते हैं। तो हमारे पास ऐसे बहुत सारे तरीके हैं कि हम ऐसा सोच सकते हैं कि भाई जो दूसरे लोग हैं या जिन्हें हम नहीं जानते वो हमसे अलग हैं। They may belong to a different country, हो सकता है वो किसी दूसरे देश से हो, कोई दूसरा लैंग्वेज बोलते हो। लेकिन इस पोएम में हम क्या पढ़ेंगे? However the poet reminds us of many ways in which we all are the same, for we all are human. इस पोएम में हम क्या पढ़ेंगे? इस पोएम में पोएट ने हमें ऐसे कई सारे तरीके बताए हैं जिससे हम ये सोच सकते हैं कि इस धरती पर रहने वाला एक-एक इंसान बिल्कुल सेम है, हम एक दूसरे से बिल्कुल भी अलग नहीं है, क्योंकि हम क्या हैं, हैं तो आखिरकार इंसान ही, चाहे पाकिस्तानी हो, चाहे भारतीय हो, चाहे अमेरिकन हो, है तो इंसान ही ना। तो इस पोएम में हम इंसानियत पढ़ेंगे, शांति के बारे में पढ़ेंगे कि भाई पोएट ने कौन कौन सा तरीका बताया है जिससे हम एक दूसरे से एकदम सेम है। तो पहला stanza, remember no man are strange, no countries are foreign. Poet हमसे कह रहा है कि सबसे पहले एक चीज तुम याद रखो कि भाई कोई भी इंसान अजनबी नहीं होता है और कोई भी देश विदेश नहीं होता है। हम जिसे नहीं जानते उसको हम कहते हैं अजनबी, ठीक है, दूसरे देश को हम विदेश कहते हैं। तो पोएट कह रहा है कि सबसे पहले अपने दिमाग में ये डालो कि कोई भी इंसान हमारे लिए अजनबी नहीं हो सकता क्योंकि वो भी इंसान ही है। नो कंट्रीज आर फॉरेन, और कोई भी देश ऐसा नहीं है जो विदेश कहें हम। क्यों? क्योंकि दूसरा देश भी बिल्कुल हमारे देश की तरह ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Beneath all uniforms a single body breathes. हर तरीके के यूनिफॉर्म के नीचे, यूनिफॉर्म किसे कहते हैं? जो मिलिटेंट्स का कपड़ा होता है उनको हम यूनिफॉर्म कहते हैं। चाहे अब इंडिया की मिलिट्री हो, चाहे पाकिस्तान की मिलिट्री हो, चाहे अमेरिका की मिलिट्री हो, भाई किसी भी तरीके की मिलिट्री हो, जो यूनिफॉर्म, जो कपड़े उन्होंने पहने हैं ना, उस कपड़ों के नीचे एक ही तरीके की बॉडी है जो सांस लेती है और वो है इंसान की बॉडी। ऐसा तो नहीं है ना कि अमेरिका में रोबोट्स लड़ाई कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है भाई। हर देश का जो यूनिफॉर्म होता है उसके नीचे एक इंसान है जो सांस ले रहा होता है। लाइक आवर्स, जैसे हम इंसान हैं वैसे वो लोग भी इंसान हैं। पाकिस्तान का भी जो मिलिट्री है वो भी इंसान ही है, हमारी जो मिलिट्री है वो भी इंसान ही है, किसी दूसरे देश की भी जो मिलिट्री है वो भी इंसान ही है। The land our brothers walk upon is earth like this. कहा जा रहा है कि भाई the land our brothers, brothers किसके लिए यूज हुआ है भाई? दूसरे देश के जो लोग हैं या जिन्हें हम नहीं जानते हैं उनको पोएट कह रहा है ब्रदर्स। कहा जा रहा है कि भाई जिस धरती पर दूसरे देश के लोग चलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, वो धरती बिल्कुल हमारी धरती की तरह है। मतलब जिस धरती पर हम रहते हैं, हम चलते हैं, बिल्कुल ऐसी ही धरती पर दूसरे देश के लोग या जिन्हें हम अजनबी समझते हैं वो भी चलते हैं। In which we all shall lie, और यही धरती है जिस धरती के नीचे हम सब दफन हो जाते हैं, लाई हो जाते हैं। तो इस स्टैंजा में पोएट ने हमें बताया भाई कि किसी भी देश का इंसान हो वो होता हमारी तरह ही है बिल्कुल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। They too aware of sun and air and water, और कहा जा रहा है कि भाई दूसरे देश के लोग भी या जिन्हें हम अजनबी समझते हैं उन्हें भी उतनी ही सनलाइट मिलती है, उतनी ही हवा मिलती है और उतना ही पानी पीने को मिलता है जितना हमें मिलता है। Are fed by peaceful harvest, और जैसे हमारे यहाँ युद्ध नहीं होता, जब हमारे यहाँ शांति होती है, जब हमारे देश में शांति होती है, तो जब फसल काटते हैं तो हम उसे शांति से खाते हैं, बैठकर दूसरों के साथ शेयर करते हैं। जब युद्ध नहीं होता तो सब कुछ शांति से होता है।
By war's long winter starved और जब और जब वार हो रहा होता है, जब हर जगह युद्ध छिड़ी होती है तो हम सभी देश के लोग एक साथ क्या करते हैं? खाना नहीं खाते हैं। भाई, हमारे देश में अगर युद्ध हो जाए तो हमें खाना नहीं मिलेगा, है कि नहीं? खाने की कमी हो जाएगी। तो वैसे ही दूसरे देश में भी जब युद्ध होता है तो वहाँ भी खाने की कमी होती है। अब देखो यहाँ पर ना एक फिगर ऑफ़ स्पीच का यूज़ हुआ है, वॉर्स लॉन्ग विंटर मेटाफर का यूज़ हुआ है, ठीक है? यहाँ पर वॉर को ना विंटर से कंपेयर किया गया है कि भाई जो ठंडी है ना वो बिल्कुल वॉर की तरह होती है, युद्ध की तरह होती है। जैसे ठंडी में कोई भी फ़सल नहीं उगती, ठंडी में सारे पत्ते झड़ जाते हैं, सारे फल गिर जाते हैं, ठीक है? बिल्कुल वैसे ही जब शांति रहती है तो सभी देश के लोग अपने फ़सलों को उगाते हैं, काटते हैं, हँसी खुशी से खाते हैं। लेकिन जब वॉर चल रही होती है तो सभी देश के लोग भूखे मरते हैं, उन्हें खाने के लिए कुछ नहीं होता है। ऐसा हर जगह होता है। Their hand are ours, उनके हाथ भी हमारी हाथ की तरह ही है। And in their lines we read, और हमारे हाथ की जो रेखाएँ हैं, जिन रेखाओं को हम पढ़ते हैं, हम हाथ की लाइंस पढ़ते हैं ना कि तुम्हारी दो बीवी होंगे, तुम्हारे चार बच्चे होंगे, तो भाई बिल्कुल हाथ की लकीरें उनकी भी बिल्कुल सेम है जैसे हमारी है। A labour not different from our own, और वो लोग भी, दूसरे देश के लोग भी, या जिसे हम अजनबी समझते हैं, वो लोग भी उतनी ही लेबर करते हैं, उतनी ही मेहनत करते हैं जितनी हम करते हैं। Not different from our own, मतलब हमसे कम मेहनत नहीं करते वो लोग जीने खाने के लिए। हम जितनी मेहनत करते हैं यहाँ पर ताकि हम खा सकें, अच्छे से रह सकें, वो लोग भी उतनी ही मेहनत करते हैं जीने और खाने के लिए। तो इस पैराग्राफ में भी पोएट हमें कह रहा है कि भाई बिल्कुल सेम भगवान ने सब कुछ दिया है, सनलाइट भी सेम देते हैं, हवा भी सबके पास एक ही तरीके की पहुँचती है, हवा भी, पानी भी सबको एक ही तरीके का पीने का मिलता है, ठीक है, सब कुछ सेम टू सेम है, बट ये हम हैं जो एक दूसरे को अलग करके बैठे हुए हैं।
Hey dear learners, इस अनअकैडमी प्रोडिजी के बारे में आपको पता है, biggest scholarship test for class 7 to 12 IIT JEE या नीट के अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए ये है। इसके अलावा अनअकैडमी प्रोडिजी का जो 23 जनवरी को ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, तो 29, 6 फरवरी और 13 फरवरी, तीन दिन और आप ये प्रोडिजी स्कॉलरशिप टेस्ट में पार्ट ले सकते हो। इसमें आप बहुत सारे स्कॉलरशिप जीत सकते हो, एप्पल के प्रोडक्ट जीत सकते हो जैसे अमेजॉन इको, फिर मैकबुक जीत सकते हो, आईफोन जीत सकते हो। और अगर आप कुछ जीतते भी नहीं हो ना, तो भाई डिटेल्ड वीडियो एनालिसिस और स्कोर कार्ड के थ्रू आप अपने वीकनेस और स्ट्रेंथ का भी पता लगा सकते हो। अनअकैडमी प्रोडिजी का जो ऑफर है ये एजुकेशन फॉर लाइफ टाइम भी है। अगर आप 29 जनवरी और 13 फरवरी को इसके लिए एनरोल करते हो ना, तो आपको जो ग्रेजुएशन आप करोगे और पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे उसमें आपको 20 लाख तक का एड मिल जाता है।
इसके अलावा आप अनअकैडमी का लिमिटेड टाइम ऑफर का भी फायदा उठा सकते हो। ये offer class six to class twelfth के सब्सक्रिप्शन लेने पर है। अगर आप 12 महीने या उससे ज्यादा के लिए अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको तीन महीने का ये सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सटेंड कर दिया जाता है, यानी 12 महीने के सब्सक्रिप्शन में तीन महीने प्लस कर दिया जाता है। अगर आप यही 12 महीने उससे ज्यादा के लिए आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको छह महीने का क्रिएटिव कॉर्नर, यानी आपको मैजिक सिखाया जाएगा, कोडिंग सिखाई जाएगी, छह महीने का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। और ये ऑफर केवल शुरुआत के 500 बच्चों के लिए है। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लिंक्स मिल जाएंगी, गो एंड चेक नाउ। मेरे कोड पी आर ई एम का यूज करके अगर आप अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करते हो तो आज और कल आपको twenty percent, usually ten percent मिलता है, आज और कल आपको ट्वेंटी परसेंट तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। Go and check.
Third paragraph चलते हैं। Remember they have eyes like ours that wake or sleep. कहा जा रहा है एक बात और याद रखो कि भाई हर देश के लोग, चाहे कहीं के लोग हों, अगर वो इस धरती पर पैदा हुए हैं तो उनकी आंखें बिल्कुल हमारी तरह है, दैट वेक और स्लीप। जैसे हम सोते हैं उठते हैं, वैसे दूसरे देश के लोग भी सोते हैं और उठते हैं। And strength that can be won by love, और उनके अंदर भी उतनी ही ताकत होती है जितनी हमारे अंदर होती है। और एक बात तो है कि भाई ताकत को प्यार से जीता जा सकता है। कोई बहुत ताकतवर है, आप उससे लड़ाई करके नहीं जीत सकते हो तो आप उससे समझौता कर लो, प्यार से बात कर लो, ठीक है। तो वही कहा जा रहा है कि भाई सभी देश के इंसानों के पास या सभी लोगों के पास लगभग सेम ताकत है जो कि प्यार से जीती जा सकती है। किसी भी देश का इंसान हो, उससे समझौता कर लो, सुलह कर लो, तो क्या है वो मान जाता है या वो हमसे भाईचारा कर लेता है। पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, ठीक है, वो तो है ही Asia. In every land is common life that all can recognise and understand. कहा जा रहा है कि भाई इन एवरी लैंड मतलब हर देश में, हर देश के जमीनों पर एक ही तरीके की लाइफ पाई जाती है, और वो किसकी लाइफ होती है? ह्यूमन लाइफ होती है, ठीक है। ऑफ कोर्स जानवर होते हैं, लेकिन यहाँ इंसानों की बात की जा रही है कि भाई कोई भी कंट्री हो, लैंड मतलब कोई भी देश हो, वहां पर कॉमन लाइफ पाई जाती है, एक ही तरीके की जनजाति पाई जाती है जिसको हम इंसान कहते हैं, होमोसैपियंस कहते हैं। That all can recognise and understand. और ऑथर कह रहा है कि भाई अगर हम एक दूसरे को समझना चाहें तो हम एक दूसरे को पहचान सकते हैं, हम एक दूसरे को समझ सकते हैं, उनकी फीलिंग्स को समझ सकते हैं, उनकी इमोशंस को समझ सकते हैं, और इस तरीके से कभी भी लड़ाई ही नहीं होगी। क्यों? क्योंकि बिल्कुल हमारी तरह वो लोग भी हैं, वो भी शांति चाहते हैं जैसे हम चाहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। Let us remember whenever we are told to hate our brothers, कहा जा रहा है कि एक चीज तुम्हें याद दिला दूं कि जब कभी भी तुम्हें यह कहा जाए या कोई कहे कि अपने भाइयों से घृणा करो, हेट करो भाई किसके लिए? अजनबी लोगों के लिए, जो दूसरे देश के लोग हैं। हमें अक्सर कहा जाता है कि भाई पाकिस्तानियों से घृणा करो या मुस्लिमों से घृणा करो, तो कहा जा रहा है कि हमेशा याद रखना जब कभी भी हमें कहा जाए कि किसी इंसान से तुम हेट करो या घृणा करो, तो एक बात याद रखना कि it is our self that we shall disposes, betray and condemn. कहा जा रहा है कि जब कभी भी तुम दूसरों को परेशान करने जाओ या तुम किसी दूसरे को घृणा करने से पहले एक चीज याद रखना कि इट इज आवर सेल्फ, तुम अपने आप से ही घृणा कर रहे हो। दैट वी शैल डिस्पोजेस मतलब तुम अपने आप से ही डिस्पोज कर रहे हो, मतलब डिस्पोज मतलब होता है छीन लेना, ठीक है, क्या होता है? स्नैच, छीन लेना डिस्पोज का मतलब होता है। जैसे युद्ध होता है तो वहां पर हम दूसरों की जमीन छीन लेते हैं ना, तो वही कहा जा रहा है कि जब कभी भी तुम ऐसा करने जाना, तुम कभी भी किसी के साथ बुरा करने जाना, तो याद रखना तुम खुद के साथ बुरा कर रहे हो। इट इज आवर सेल्फ मतलब तुम खुद ही अपने आप का बुरा कर रहे हो। तुम क्या क्या कर रहे हो? तुम लोगों से जमीनें छीन रहे हो, तुम लोगों को धोखा दे रहे हो, तुम कंडेम्न कर रहे हो। कंडेम्न का मतलब क्या होता है? बुराई करना, ठीक है। तो जब कभी भी तुम ये सारी चीजें किसी और इंसान की कर रहे हो ना, तो याद रखना तुम खुद की बुराई कर रहे हो, तुम खुद को धोखा दे रहे हो, तुम खुद से चीजों को छीन रहे हो, ठीक है। तुम किसी दूसरे से नहीं बल्कि ये सारी चीजें तुम खुद से कर रहे हो। Remember, we who take arms against each other, it is the human earth that we defile. कहा जा रहा है एक बात और आपको याद रखनी है कि वी, हम लोग, जब हम लोग क्या करते हैं, take arms against each other, जब हम एक दूसरे के खिलाफ वीपन्स उठा लेते हैं, बंदूकें उठा लेते हैं, ये कब होता है? युद्ध में हम एक दूसरे के खिलाफ क्या करते हैं? बंदूकें उठा लेते हैं। दूसरे देश की जो मिलिट्री होती है वो हमारे ऊपर बंदूकें लगाती है, हमारे देश की मिलिट्री दूसरे लोगों के ऊपर बंदूकें लगाती है। तो जब, जब कभी भी हम एक दूसरे के खिलाफ बंदूकें उठाए ना, तब याद रखना कि हम क्या कर रहे हैं, it is the human earth that we defile. ये हम सभी इंसानों की वो धरती है जिसे हम सब मिलकर एक साथ गंदा कर रहे हैं, डिफाइल कर रहे हैं, डर्टी कर रहे हैं। तो पोएट हमें कह रहा है कि भाई जब कभी भी हम एक दूसरे के खिलाफ बंदूकें उठाएं ना, तो हमें ये याद रखना चाहिए कि हम क्या करेंगे, हम बंदूकों से अपनी ही धरती को गंदा करेंगे। धरती गंदा कैसे होगा भाई? बंदूकें हैं तो एक दूस-, एक दूसरे पर हम चलाएंगे, लोग मरेंगे, लोगों की डेड बॉडीज, खून जमीन पर गिरेगा और इस तरीके से हमारी धरती मां क्या होंगी, गंदी हो जाएंगी। Our hells of fire and dust outrage the innocence of air that is everywhere our own. कहा जा रहा है कि our hells of fire, जो हम आग के गोले फेंकते हैं, यानी बॉम्ब जो हम फेंकते हैं दूसरे देश पर, और डस्ट, डस्ट मतलब और जो हम गंदगी करते हैं, किस तरीके की गंदगी, जो हम लड़ाई करते हैं, तो इससे होता क्या है, आउटरेज हो जाता है। आउटरेज का मतलब क्या होता है, इम्प्योर हो जाता है।
गंदा हो जाता है। क्या? Outrage the innocence of air. हम हवा की शुद्धता को क्या कर रहे हैं? गंदा कर रहे हैं। जब कभी भी हम आग के गोले लोगों पर बरसाते हैं, जब कभी भी युद्ध होता है तो हर जगह धूल मिट्टी, लोग लड़ाई कर रहे होते हैं। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हम अपनी ही हवा को गंदा कर रहे हैं, अपनी ही हवा के इनोसेंस यानी प्योरिटी को क्या कर रहे हैं, इम्प्योर कर रहे हैं। That is everywhere our own. हम उस हवा को गंदा कर रहे हैं जो हमारा है, ठीक है। हवा तो सभी लोगों के लिए एक ही तरीके से आता है, तो भाई हम अपनी ही हवा को गंदा कर रहे हैं। और आखिर में पोएट ने इस पर्टिकुलर पोएम के जो फर्स्ट लाइन में यूज किया था उसका उल्टा करते हुए पोएट ने कहा है कि भाई इसलिए हमें वॉर छोड़ देना चाहिए, वॉर छोड़ना यार, क्योंकि हम सभी इंसान एक जैसे ही हैं और हमें No Men are foreign, किसी भी इंसान को विदेशी नहीं समझना चाहिए और किसी भी देश को अजनबी नहीं समझना चाहिए। So this is all about this particular poem, No Men Are Foreign. This poem is written by our great poet James Kirkup. James Kirkup ने इस पोएम को तब लिखा था जब हर जगह युद्ध का माहौल था, हर जगह लड़ाई झगड़े का माहौल था, और इसलिए इससे दुखी होकर जेम्स किरकप ने ये पोएम लिखा था जिससे वो लोग भाईचारे का संदेश देना चाहते थे, हमें शांति से रहने का उपदेश देना चाहते थे, ठीक है। तो पोएम पढ़ने में मजा आया? मजा आया हो तो जरूर बताना। कैसे बताओगे? चैनल को सब्सक्राइब करके और इस वीडियो को शेयर करके, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर। इस पर्टिकुलर पोएम का जो एनसीईआरटी एक्सरसाइज और वर्ड मीनिंग है उसके साथ हम जल्द आएंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।